हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस youtube Channel पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Newlabourcode के बारे में। जी हाँ दोस्तों, लेबर को लेकर के सरकार एक नया रूल्स लेकर के आई है, जिसके मुताबिक अब हफ्ते में ओनली 4 दिन काम करना होगा और 3 दिन का आराम मिलेगा। साथ ही जो है काम के घंटे आपके 9 घंटे से बढ़ा करके 12 घंटे की अब शिफ्ट होगी। यह कोल इंडिया लिमिटेड पर भी यह नियम लागू होगा। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बड़ी इन्फॉर्मेशन दे दूं कि डीजीएमएस के तहत जो एग्ज़ाम होने वाला है दिसंबर के मंथ में, उन सभी एग्ज़ाम के लिए हमारे पास multiple choice question MCQ notes available है, जिसमें आप लोगों को mining mate, mining foreman, blaster, gas testing, second class manager, first class manager, surveyor, इनके अलावा जो है कोल वालों के लिए आपका ओवरमैन और माइनिंग सरदार के लिए भी नोट्स अवेलेबल है। साथ ही आपको बता दें कि कोचिंग भी हम करा रहे हैं। अगर आप लोग कोचिंग या नेट्स नोट्स लेना चाहते हैं तो कांटेक्ट जरूर करें, नंबर आप लोगों के सामने है। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि Newlabourcode को लागू करने की तैयारी जो है सरकार ने कर ली है। इसका ड्राफ्ट पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। कभी भी ये Newlabourcode लागू हो सकता है। दोस्तों नए Labour Code का मकसद नौकरी पेशा लोगों की सामाजिक और आर्थिक सुरक्षा को पुख्ता करना है। इसमें पीएफ, टेक होम सैलरी, काम के घंटे, पेंशन और रिटायरमेंट के बाद कर्मचारी को मिलने वाली रकम को लेकर के इसमें जो है विशेष ध्यान दिया गया है। इसमें काम के घंटे को बढ़ा करके दिन को कम कर दिया गया है। यह ऑप्शनल रखा गया है कि आपके पास जो है ये ऑप्शन अवेलेबल हमेशा रहेगा। अगर नौकरी पेशा लोगों के लिए हफ्ते में 4 दिन काम करना और 3 दिन आराम हो तो क्या कहना है। नौकरी छोड़ने पर महज 2 दिन में ही जो है आपका फुल एंड फाइनल पेमेंट हो जाएगा। सीटीसी का 50% बेसिक सैलरी होगा तो कैसा रहेगा। दरअसल ये कोरी बातें नहीं हैं, बल्कि हकीकत में बदल सकती है। सरकार नए Labour Code को लागू करने की तैयारी कर चुकी है। यह 2019 में जो है आपका बिल पास कर दिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। यह पूरे भारत पर लागू होगा, यानी कि भारत के जितने भी मजदूर हैं, चाहे कोल इंडिया लिमिटेड के मजदूर हों, सेल के, रेल के, या जितने भी मजदूर हैं अलग-अलग कंपनियों के, गवर्नमेंट हो प्राइवेट हो, सभी लोगों पर यह नियम लागू होगा। सरकार श्रम कानूनों में बदलाव करने की तैयारी कर चुकी है। एक दो राज्यों को छोड़ करके बाकी सभी राज्यों ने केंद्र सरकार को जो है अपना सुझाव दे दिया है। बस इसे लागू करने की देरी है।
उन्नीस में संसद में पारित किए गए, पारित किए गए नए Labour Code 29 केंद्रीय Labour Code की जगह लेगा। सरकार ने जो है अपना 29 Labour Code की जगह ओनली फॉर चार Newlabourcode बनाए हैं 29 को रद्द करके। इनमें wage, social security, industrial relation और जो है ऑक्यूपेशनल सिक्योरिटी पर खास ध्यान दिया गया है। पूरी तरह बदल जाएगा सैलरी स्ट्रक्चर। नए Labour Code का मकसद जो है अपना सरकारी नौकरी पैसा लोगों की सामाजिक और आर्थिक सुरक्षा को पुख्ता करना, साथ में इसमें पीएफ और टेक होम जैसे सैलरी के बारे में जो है विशेष ध्यान दिया गया है। काम के घंटे तो बढ़ जाएँगे पर दिन जो है वो कम हो जाएँगे। जी हाँ दोस्तों, एक बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन है, सभी लोगों को इसको जानना चाहिए। Labour Code को लागू होने से कर्मचारियों की सैलरी में जो है अपना बदलाव देखने को मिलेगा। इसके तहत जो है अपना कर्मचारी का अपना होम सैलरी ज़रूर घटेगी, लेकिन कर्मचारी को रिटायरमेंट पर ज़्यादा रकम जो है मिलेगी। असंगठित क्षेत्र पर भी ये लागू होगा, यानी कि प्राइवेट क्षेत्रों पर भी लागू होगा। वैकल्पिक होगा कि नए Labour Code के मुताबिक कंपनियों को काम करने के घंटे 9 से बढ़ा करके 12 घंटे की मंजूरी देनी होगी। हालाँकि यह सुविधा वैकल्पिक होगी। इसमें कर्मचारी को हफ्ते में केवल जो है अपना चार दिन ही काम करना पड़ेगा। यानी कि आप सोच लीजिए कि आप जो छः दिन काम करते हैं, एक दिन रेस्ट होता है, तो वहीं पर आप चार दिन काम करेंगे, तीन दिन का रेस्ट रहेगा, पर आपका जो शिफ्ट होगा एक शिफ्ट बारह घंटे का होगा, जबकि दिन का साप्ताहिक जो है अपना अवकाश तीन दिन का मिलेगा। यानी कि हफ्ते में तीन दिन रेस्ट करिए, आराम से सोइए, आराम से दूसरा काम करिए। नया Labour Code के मुताबिक जो है नौकरी से इस्तीफा देने या हटाने या टर्मिनेट करने पर कर्मचारी के काम के अंतिम दो दिन के अंदर ही जो है अपना कंपनी को भुगतान करना होगा। कर्मचारी का फुल एंड फाइनल पेमेंट करना होगा। आमतौर पर कंपनियाँ इसको निपटारे के लिए लगभग जो है डेढ़ से दो महीने का समय लेती है। इसमें पीएफ और ग्रेजुएटी को शामिल नहीं किया गया है। ई श्रम पोर्टल के इंटीग्रेशन पर भी काम। नए Labour Code को लागू करने की तैयारी में साथ में जो है आपका ई श्रम पोर्टल के इंटीग्रेशन की योजना है, ताकि कामगारों के डेटाबेस को राज्यों के साथ जो है अपना जोड़ा जा सके, ताकि पता चल सके कि कितने जो है राज्य में कर्मचारी हैं। Newlabourcode में wage, social security, industrial relation और ऑक्यूपेशनल सिक्योरिटी को जो है खासा ध्यान दिया गया है। इनके अलावा बता दें कि Newlabourcode में चार दिन का काम तीन दिन आराम का विकल्प मिलेगा। काम के घंटे नौ घंटे से बढ़ कर के जो है बारह घंटे हो जाएँगे। नौकरी छूटने या नौकरी छोड़ने पर कर्मचारी जो है नहीं होगा परेशान। अब जो है कर्मचारी जैसे ही नौकरी छोड़ेगा या नौकरी उसकी छूटेगी, जैसे कंपनी की तरफ से निकाला जाता है, तो लास्ट के दो वर्किंग डेज के बाद जो है अपना फुल एंड फाइनल पेमेंट मिल जाएगा।
मौजूदा समय में कंपनियाँ इसमें जो है अपना डेढ़ से दो महीने का समय लेती है। पेंशन रिटायरमेंट पर भी जो है अपना ज़्यादा रकम मिलेगी। तो दोस्तों ये रही पूरी खबर। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्या आप खुश हैं Newlabourcode से?